हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग काफ़ी अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो मैंने काफ़ी लंबा समय लेकर के बनाई है, पूरी इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करने में काफ़ी समय लग गया है। हर वीडियो में हमारी यही कोशिश रहती है कि आप तक एक जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पहुंचे। तो आज की वीडियो भी कुछ इसी तरीके की होने वाली है। जैसा आप थंबनेल देख चुके हैं, इस वीडियो में डिटेल से आपको एक एक चीज़ मैं समझाने वाला हूँ, जो कि प्रैक्टिकली मैंने किया है, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले एक सवाल आता है कि जब आप बिजली का कनेक्शन करवाते हो तो आपको क्या-क्या परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों पहला स्टेप होता है आपको रजिस्ट्रेशन करने का। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है अगर आपको नहीं पता तो ऊपर आई बटन पर आपको वीडियो का लिंक देखने का मिल जाएगा, आप वहां से वीडियो देख करके सीख सकते हैं किस तरीके से आपको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको कुछ अपॉइंटमेंट की डेट्स मिल जाती है कि जिन डेट में आपका लाइनमैन आएगा और आपके यहाँ पर आकर इंक्वायरी करेगा। तो कई बार ऐसा होता है कि जो डेट्स आपने ली होती है लाइनमैन उन डेट्स पर नहीं आता, आपके घर या आपकी शॉप विजिट नहीं करता और आपका टीएफआर यानी कि जो भी आपकी रिपोर्ट होती है उस पर नहीं लग पाती और जिसकी वजह से आपका कनेक्शन डिले हो जाता है। जब लाइनमैन नहीं आता है तो आप अपना पोर्टल को लॉगिन करके आप अपना फॉर्म का स्टेटस चेक करते हैं कि क्या स्टेटस अपडेट हुआ है। तो उसमें आपको रिमार्क कुछ अजीबोगरीब देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि फ़ोन नहीं लगा या आपके पास केबल मौजूद नहीं थी या कोई भी एक ऐसा रीज़न आपको दिया जाएगा जो कि ऐसा कुछ होगा ही नहीं। ऐसा मैं मानता हूँ 95% केसेस में ऐसा होता है। तो दोस्तों ऐसा क्यों होता है? दोस्तों कई लाइनमैन ऐसे होते हैं, घूसखोर होते हैं, जिनको पैसा चाहिए होता है रिपोर्ट लगाने का, जबकि बहुत ही कम फीस रखी गई होती है। जैसे कि लगभग उनसठ रुपये का रजिस्ट्रेशन होता है एक किलोवाट कनेक्शन का, तेरह सौ कुछ रुपये की फीस होती है मीटर की, लगभग पंद्रह सौ रुपये के लमसम आपका खर्चा आ जाता है, जो कि ये पच्चीस सौ से लेकर तीन हज़ार रुपये तक के बीच में बैठा देते हैं। तो दोस्तों ऐसे में हमें क्या करना है, आप जन सुनवाई पोर्टल पर जाकर भी एक अपनी कंप्लेंट रजिस्टर कर सकते हैं। जब आप कंप्लेंट रजिस्टर करें, जो भी स्क्रीनशॉट्स आपको रिमार्क मिले हैं वो नीचे ज़रूर अटैच करके दें, इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, क्योंकि वो एज ए प्रूफ काम करते हैं कि आपकी ओर से तो कोई कमी नहीं है, लेकिन सामने से लाइनमैन वगैरह आपका काम सही ढंग से नहीं कर रहे हैं। आप देखना जैसे ही आप ये काम कर देंगे आपके पास अगले ही दिन कॉल आ जाएगा आपके लाइनमैन या आपके जेई जो भी आपके एरिया के होंगे उनका, और आगे के प्रोसेस के लिए वो आपसे बात करेंगे, खुद फिर से विजिट करेंगे। दोस्तों जैसे ही आपकी रिपोर्ट लग जाती है दोस्तों उसके बाद का प्रोसेस रहता है मीटर की फीस जमा करने का। तो दोस्तों जब आप मीटर की फ़ीस जमा कर देते हो और आप देखते हो कि कितने कितने दिन हो जाते हैं आपका लाइनमैन नहीं आ रहा है आपका मीटर लगाने, बस आपको अपॉइंटमेंट्स मिल जाती हैं और उसको वापस आपको परेशान करना स्टार्ट कर देते हैं। दोस्तों इस सिचुएशन में भी आपको यही करना है, आपको जन सुनवाई पोर्टल पर कंप्लेंट रजिस्टर करनी है, उसमें भी आपको अपनी अपॉइंटमेंट की डेट्स भी क्लियर करनी है स्क्रीनशॉट के ज़रिए कि आपको ये ये डेट्स मिली थी और आपके लाइनमैन ने अभी भी आपके घर पर आकर के मीटर नहीं लगाया। आपका कोई एक रुपया भी एक्स्ट्रा खर्च नहीं होगा, जो आपकी फीसेस कटती हैं बस वही फीस जाएगी।
अगर आप ऐसा करते हैं तो। और आपको वही चीज़ देनी चाहिए जो कि सरकार आपसे लेती है, ना कि ऊपर का कोई एक्स्ट्रा चार्ज देना चाहिए। उसके बाद दोस्तों जैसे ही आप किसी कंप्लेंट दर्ज कर देंगे, लाइनमैन अब कुछ ही दिन में, हो सकता है एक से दो दिन के बीच आपके घर आएंगे, आपका मीटर लगा देंगे। मीटर लगाने के बाद एक चीज़ और आपके सामने आएगी, लाइनमैन आपसे कहेगा कि पैसे दे दीजिए, मैंने आपका मीटर फिक्स किया है। दोस्तों वैसे तो इसका कोई भी चार्ज नहीं बनता है क्योंकि आप ऑलरेडी सारा पेमेंट ऑनलाइन कर चुके होते हो। अगर फिर भी अगर आप चाहें तो उसी मेहनत के सौ पचास या दो सौ रुपये, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप देते हो या नहीं। वैसे तो ये बनते नहीं हैं, बाकी आपकी मर्जी होती है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मैंने ये स्टेप्स जो बताए हैं ये आपके साथ हुआ होगा और ये सॉल्यूशन भी मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया है। ये एक बेस्ट सॉल्यूशन है, ये मैंने खुद से प्रैक्टिकल किया है, इसीलिए मैंने आपके साथ वीडियो साझा की है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको ये सारी चीज़ें समझ आई होंगी। और अगर आपको ये जानना है कि जन सुनवाई पोर्टल पर आपको किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है या किस तरीके से शिकायत करनी है तो आप मुझे एक कमेंट कर दीजिए, मैं बहुत ही जल्द आपके लिए एक अच्छी प्रॉपर डिटेल्ड वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, अपना ध्यान रखें।